हेलो यूट्यूबर्स एंट लवजादेक, शुदिश गुमार अगेन हीर फ्रम होराइजन चैक फॉर यू और होराइजन चैक फॉर यू के आज के क्विक वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे अपनी hard drives को या SSDs को analyze कर सकते हो और देख सकते हो कि कौन-कौन सी फाइले हैं कौन-कौन सी इसी डिरेक्टरीज हैं जो आपकी hard drive का space occupy कर रही है और अगर आपको वो unnecessary लगे तो उसे delete कर सकते हो तो first of all हम यह बात करेंगे कि space occupy करती है मतलब वहाँ पर दिखाई नहीं देती लेकिन space occupied होता है तो यह सारी जो समस्याएं है उससे अगर आपको बचना है और आपको analyze करना है अपनी hard drives को individual drives को या किसी भी directory को कि कौन-कौन से ऐसी फाइले हैं कौन-कौन से ऐसी बड़ी फाइले हैं जो आपकी hard drive का majority space cover कर रही है और आप पूरी system का एक analysis कर रखते हैं कि कितनी ऐसी फाइले हैं और कितना percent space occupy कर रही है तो ऐसे जो softwares होते हैं वो हमें install करने पड़ते हैं additionally normally तो आप explorer में जाके देखोगे तो आपको पता चलेगा कि कौन-कौन सी फाइले हैं लेकिन हर एक individual directory में आपको जाना पड़ेगा वो थोड़ा सा difficult process हो जाता है तो ऐसे free utility tools होते हैं जिनकी मदद से आप ऐसा कर सकते हो तो दो टूल का मैं यहां पर आपको example दूंगा और वो बहुत ही अच्छा एक टूल है जिसकी मदद से आप अपनी सारी hard drives को या जेतनी भी SSD हैं या जो भी system में drives connected है internally, actionally सबको analyze कर सकते हो और उनका ऐसा graphical representation देख सकते हो कि कितना percent space किस particular file या किस particular directory ने occupy कर रखा है तो जैसे हम बात करें हमारी C drive की एक 256 GB SSD है 850 Pro तो जब हम SSD की बा giant amount की hard drive है 4TB या 8TB या 10TB तो आपको शायद ये चीज इतना effect ना करें और अगर आप maintenance करते रहते हो time by time और इस चीज से aware हो तो शायद ये इतनी बड़ी बात नहीं है आपके लिए लेकिन जिनके पास छोटी SSDs है budget SSDs specially जब हम SSDs की बात करते हैं तो जो उसका cost per gig है वो बह कितनी files हैं जो extra में वहां पे space occupy कर रही है अगर आप उस space को खाली कर दो तो वहां पर आप दूसरी ऐसी important file है रख सकते हो तो इसलिए मैंने ये video बनाया है तो ये जो utility है disk space analyzer इसको जैसे ही आप C drive को select करके scan करोगे मैं आपको दिखा देता हूं कैसे करना है आपको यहां से यहां पर all drive चाहे तो आप सारी की सारी drives को कर सकते हो और अगर individual drive को चाहे तो individual drive को भी कर सकते हो और किसी directory को करना चाहे किसी particular folder को तो भी आप कर सकते हो कि उसमें कितनी file है और कितनी file है जो majority space occupy कर रही है तो हम अभी C drive को करते हैं जो की well known file होती है हमारे सामने सब को पता टेक्स्ट इंफोमेशन में रखा जाएगा, एस वेल ऐस ऐसे ग्राफिकल इंफोमेशन में भी चार्ट बनाके भी, पाई चार्ट बनाके भी आपके समने रखा जायागा, कि कितनी परसेंट फाइले हैं, वो यूज हो रही हैं, बड़ा space occupy कर रही है आपके system पे जैसे आप देख सकते हैं कि यह जो windows का folder है वो majority space occupy कर रहा है यह जो red है red color में इसलिए दिखाया है क्योंकि सबसे बड़ा space occupy करने वाला folder है वो windows का folder है अब सबको पता ही होगा जिस particular drive वे आपने operating system install करके रखी होती है उन पर यह सारे folders आपको मिलते हैं windows program files और यह सब यह सब बड़े major folder होते हैं ठीक है उसके बाद यह जो है system volume information अब आप normally क्यों मैंने कहा कि यह software में use करना पड़ता है क्योंकि normally explorer में जाके देखोगे तो यह जो drives है system volume information या swap file.sys यह सारी system files है यह normally आप नहीं देख सकते हैं यह hidden होती है और folder option में जाके आपको जो system file को protect करना का option होता है जो checked होता है उसको uncheck करना पड़ेगा और apply करोगे उसके बाद यह सारी file आपको explorer में दिखेंगी वो भी hidden format में ठीक है थोड़ी सी light होंगी color में आपको पता होगा hidden file कैसी होती है तो यह जो सारी file के information है वो आप देख सकते हो अब हम जैसे बात करें कि किसी और drive की जहां पे आपने data store किया है और आपको देखना है कि कौन-कौन सा data है जो major area cover कर रहा है उस particular drive का तो हम यहाँ पे देखते हैं यह हमारी drive है जिसमें tv shows store करके रखता हूँ मैं देखता रहता हूँ तो यह है देखिए 54% जो हिस्सा है वो discovery नाम के folder ने occupy करके रखा है इसमें discovery के documentary हैं सारी जो मैं जब वक्त मिले देखता हूँ तो आप समझ सकते हो इस representations है आप जब अपनी drive में सब करोगे इस particular software को download करके install करोगे जब यह glary utilities का ही एक चोटा सा tool है जैसे मैंने कहा था पूरा utility package है उसमें एक चोटा सा tool मिलेगा जो मुझे बहुत ही especially helpful लगता है और हमें पता चलता है कि कितना space है जो occupy हो रहा है इसके लाओ भी बहुत सारी particular category की applications होती है लेकिन बहुत सारी applications को use करने के बाद मुझे ये एक मेरे लिए perfect लगती है आप भी use कीजे शायद आपको helpful लगेगी तो ऐसे देख सकते हो आप यहां पर कितना percent occupy कर रहा है फिर जो www का folder है उसने 17% cartoon का folder है उसने 13% और अगर आप किसी folder के अंदर भी जाके देखना जाओ जैसे हम अब discovery में जाके देखना जाता है कि इतना बड़ा space उसने क्यों occupy कर रखा है discovery में जाके अगर आप देखोगे तो आपको पता चलेगा कि the universe एक पूरी series थी history channel की उसका ये पूरा folder है जो की है 175.19 GB सबसे बड़ा folder इसने occupy कर रखा है 10% 10% स्पेस है जो discovery folder का जितना स्पेस है उस particular hard drive जितना स्पेस उसने occupy किया है उसमें से 10% स्पेस सिर्फ इस particular folder का है जो सबसे बड़ा है 175.19 GB उसके बाद BBC की ये जो documentaries का folder है वो 140 GB का है उसके बाद Cosmos ये बहुत सारे discovery के प्रोग्राम्स है जो अच्छे HD quality में होते हैं इसकी कोई unnecessary ऐसी फाइल है जो वहाँ पे space occupy कर रही है specially SSD पे और SSD पे मैं बहुत जल्दी एक quick tip बनाने वाला हूं कि optimization tip एक वीडियो है जिसमें एक बहुत useful information आपको दोंगा उसमें भी इस particular tool की हमें जरूरत पड़ेगी और दूसरा जो tool है जो मैं use करता हूँ वो है Tech Tree ठीक है ये बहुत ही helpful tool है ऐसे ही वैसा ही है लेकिन इसमें आपको ऐसा graphical representation नहीं मिलता लेकिन ये बहुत helpful है और इसको मैं क्यूं use करता हूँ इसका जवाब ये है कि आप किसी भी directory में जब explorer में जाके किसी भी directory को right click करके उस पे देखो के context menu में तो आपको एक ऐसा option मिलता है जैसे कि अ अब ही हमारी सारी drives है उस पे जैसे में एक्टरनल यूसबी की बात करो तो right click जैसे ही करोंगा उस पे एक ये option मिलता है open with era tree size free ठीक है जैसे ही मैं इस पे click करता हूँ तो उस particular drive का मुझे मिल जाता है representation कि क्या है जैसे ही आप उस पे click करोगे आप से एक बार permission मांगी जाएग कि उसमें क्या क्या है और कौन सी ऐसी फाइले हैं जिसने majority area cover कर रखा है तो यह देखिए आप देख सकते हैं 307 GB की एक single file है जिसने majority space cover करके रखा है 100% area 100% space उसी ने occupy करके रखा है तो यह भी एक बहुत अच्छा tool हो सकता है अगर आप चाहें तो use कर सकते हैं और अपनी सार उनको explore कर सकते हैं और जो large amount में space occupy कर रही है उन फाइलों को भी explore कर सकते हैं और अगर आपको लगे कि वो unnecessary है तो जो बड़ी फाइले हैं उनको निकालने से ही आपका ज्यादातर space है वो खाली होगा यानि कि अगर आप hard drive को खाली करना चाहते हैं किसी और फाइलों को वहां अपना hard drive का space खाली कर सकते हो और किसी और चीज के लिए उसे यूज कर सकते हो तो बस यही था एक छोटा सा वीडियो जो मेरे एक subscriber ने मुझे कहा था बनाने के लिए तो मैंने बना दिया I hope कि इस वीडियो मैंने आपको जो भी समझा है आपको सब को सभी से समझ में आ गया झाली कर दोड़ियो ऑटीयोłosय को कि इस वीडियो जो हो जो कर सकता हो जिए अख़ैं मुझे यजरिश गासता ह। झाल झाल